Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज 25 मार्च 2022 है, तो आइए देख लेते हैं कैसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। आगे बढ़ने से पहले चलते हैं एक बहुत ही इनोवेटिव सेक्शन में, that is ask Devendra. आप अपनी तैयारी से संबंधित किसी भी परेशानी को मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप अपना सवाल कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं। अगर किसी अन्य एस्पिरेंट को ऐसा लगता है कि वो सवाल उनका भी हो सकता है, तो या तो वो उस कमेंट को लाइक कर सकते हैं या फिर उस कमेंट के नीचे रिप्लाई कर सकते हैं कि वो भी इस सवाल का जवाब चाहते हैं। हम उनमें से किसी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को यहां पर पिक करेंगे और उसका जवाब लेने की कोशिश करेंगे। आज का सवाल है, यानी कि question of the day, getting less marks in mock test, losing confidence, what to do. देखिए, अगर आपके मार्क्स मॉक टेस्ट में कम आ रहे हैं और उसकी वजह से आप कॉन्फिडेंस लूज कर रहे हैं, तो बहुत ही स्वाभाविक सी बात है, ऐसा होगा ही होगा। समस्या यहां कॉन्फिडेंस लूज करने में नहीं है। अगर आप कॉन्फिडेंस लूज नहीं भी कर रहे हैं तब भी मॉक टेस्ट में स्कोर का कम आना चिंता का विषय है और आपको ध्यान देना चाहिए। सवाल तो ठीक है, करें क्या? देखिए, अगर आपका स्कोर कम आ रहा है तो आपको अपने पेपर को थोड़ा अच्छे से एनालाइज करने की आवश्यकता है। एनालिसिस I will say कि तीन लेवल पे करिए। पहला एनालिसिस ये होना चाहिए कि ऐसा कौन सा सब्जेक्ट है जहां पर आप कम स्कोर करते हैं। दूसरा एनालिसिस ये होना चाहिए कि विद इन सब्जेक्ट ऐसे कौन से टॉपिक्स हैं जहां के क्वेश्चंस आप अक्सर गलत कर देते हैं। और तीसरा कि ऐसे कौन से नेचर ऑफ द क्वेश्चंस हैं जिनके आंसर्स आप अक्सर गलत मार्क करते हैं, मतलब वो क्वेश्चंस फैक्ट और इंफॉर्मेशन बेस्ड हैं या फिर वो कॉन्सेप्ट बेस्ड हैं या फिर आप current affairs मिस करते हैं। आप सबसे पहले आइडेंटिफाई कर लीजिए इस तीन लेवल के चेक के बाद कि ऐसा कौन सा पार्ट है जहां पर आप कमजोर हैं। जैसे ही आपको उस चीज की जानकारी मिल जाए, उस चीज पर थोड़ा सा और फोकस करिए, रिविजन करिए। फैक्ट्स इन्फॉर्मेशन में प्रॉब्लम है तो थोड़ा सा उस पर ध्यान देखिए, याद करने की कोशिश करिए। उसके बाद धीमे धीमे आपका स्कोर बढ़ने लग जाएगा। मतलब एनालिसिस करने के बाद आप अपनी तैयारी को रीओरिएंट कर सकते हैं और उसके लिए अभी थोड़ा बहुत टाइम है, यू कैन डू दैट. तो आप इस तरीके से थोड़ा सा रीओरिएंट करिए तैयारी को और अच्छे मार्क्स स्कोर करना शुरू कर दीजिए। ये कॉन्फिडेंस लूज होने वाली प्रॉब्लम तो ऑटोमेटिकली ही सॉल्व हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं तेजस 2 पे। ये आपका प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स है 2022 के लिए, अवेल कर सकते हैं। 14 मार्च से शुरू हुआ है। Video dot onlyias dot in पे जाना होगा कोर्स लेने के लिए। जानकारी के लिए इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं या फिर यहाँ मेल कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे, देखेंगे अपना पहला आर्टिकल जो कि आर्टेमिस मिशन के बारे में है। चांद पर जाने को लेकर हमेशा से ही उत्सुकता रही है। एक समय ये एक स्पेस रेस का हिस्सा हुआ करता था जहां यूएसएसआर और यूएसए आपस में कंपीट कर रहे थे। इन दैट केस अगर आपने थोड़ा बहुत पढ़ा हो तो आपको पता होगा कि 1968 से लेकर 72 के बीच में यूएसए ने 9 मिशन भेजे, जिनमें से उनके 6 मिशन सक्सेसफुल रहे और उसके जरिए उन्होंने नील आर्मस्ट्रॉन्ग सहित 12 लोगों को चांद की जमीन पे उतारा। एक बार फिर से अमेरिका तैयारी कर रहा है कि वो चांद पे इंसान को उतारे और वो मिशन जिसके जरिए वो ऐसा करने वाले हैं उसी का नाम है आर्टेमिस मिशन। तो नासा अभी इसका आर्टेमिस 1 जो मून मिशन है उसकी टेस्टिंग कर रहे हैं, जो कैनेडी स्पेस सेंटर है फ्लोरिडा में, यूनाइटेड स्टेट्स में, वहां से। एक्चुअली में आर्टेमिस में 4 मिशन जाने वाले हैं, जिनमें इनिशियल फेज जो होगा वो टेस्टिंग का होगा। वो पता करेंगे उनकी टेक्नोलॉजी अच्छे से वर्क कर रही है या नहीं। काफी लंबे समय के बाद वो एक बार फिर से चांद पे जाने की कवायद में है, तो टेक्नोलॉजी का अच्छी तरीके से वर्क करना जरूरी है। इसीलिए आर्टेमिस 1 जो है वो काइंड ऑफ टेस्ट है।
इसका नाम जो ग्रीक मैथोलॉजी में देवता हैं अपोलो, उनके ट्विन सिस्टर के नाम पर रखा गया है। आर्टेमिस गॉडेस ऑफ मून को भी कहा जाता है। इसके जरिए वो पहली फीमेल एस्ट्रोनॉट को चांद पे उतारने वाले हैं और एक एस्ट्रोनॉट ऑफ कलर, मतलब जो वहां के डार्क कॉम्प्लेक्शन के लोग होते हैं उनमें से किसी एक व्यक्ति को भी वो 2024 तक मून के साउथ पोल पर उतार देंगे। जो अदर स्पेस एजेंसीज इसमें इन्वॉल्व हैं उनमें शामिल है Canadian space agency, European space agency और JAXA, Japan aerospace exploration agency. Significance ये रहेगी कि इसके जरिए कैसे हम इस साइंटिफिक डिस्कवरी का इस्तेमाल इकोनॉमिक बेनिफिट्स के लिए कर सकते हैं और नई जनरेशन इससे कैसे इंस्पायर होगी। आर्टेमिस 1 ये फर्स्ट इंटीग्रेटेड टेस्ट होगा नासा का, जिसके जरिए वो अनक्रूड फ्लाइट टेस्ट करेंगे। इसमें वो इंसानों को भेजेंगे नहीं, केवल देखेंगे बढ़िया काम चल रहा है कि नहीं। इनफैक्ट दो डमी बिठाने वाले हैं वो, उनके पास सेंसर्स लगे होंगे जो वहां के रेडिएशन एंड ऑल को बिल्कुल वैसे ही सेंस करेंगे जैसे एक इंसान करेगा, तो पता चल जाएगा कि सब कुछ बढ़िया चल रहा है या नहीं। फ्लाइट के दौरान जो ओरियन स्पेसक्राफ्ट है, एक्चुअली में ओरियन स्पेसक्राफ्ट है जो एस्ट्रोनॉट्स को लेकर जाएगा और उसे ले जाने के लिए जो लॉन्च व्हीकल इस्तेमाल किया जाएगा उसका नाम है एसएलएस, यानी कि स्पेस लॉन्च सिस्टम। एसएलएस मैं आपको बता दूं दुनिया का सबसे पावरफुल रॉकेट है। यूएसए ने बनाया, यूएसए का सबसे पावरफुल है, ऑब्वियसली इंडिया दुनिया का सबसे पावरफुल रॉकेट है ये, जो 2,80,000 माइल्स को ट्रेवल करेगा और 6 वीक या 4 वीक का टाइम लेगा ये अपने मिशन के दौरान। जो ओरियन स्पेसक्राफ्ट है वो स्पेस में बिना किसी स्पेस स्टेशन को डॉक किए सबसे लंबे समय तक टिकने वाला एक स्पेसशिप बन जाएगा। आर्टेमिस 1 मिशन वही है, आर्टेमिस 1 मिशन जो है उसके बाद उसकी सेकंड फ्लाइट होगी जिसके तहत वो ओरियन जो क्रिटिकल सिस्टम है स्पेसक्राफ्ट का उसको टेस्ट करेंगे। तो इवेंचुअली वो देखने की कोशिश करेंगे कि ये कैसे वर्क कर रहा है और क्या इसके बाद वो मार्स पे भी एस्ट्रोनॉट्स को भेज सकते हैं। तो ये ह्यूमन एक्सप्लोरेशन की फील्ड में एक नया युग लेकर आएगा, ऐसी उम्मीद है। अब एक सवाल होता है क्या यूएसए की स्पेस एजेंसी के किसी मिशन से प्रश्न पूछा जाएगा? देखिए वैसे तो जो आर्टेमिस है वो अपने आप में बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट है नासा का, तो प्रश्न पूछा जा सकता है। बहुत एम्बिशियस ना हो तब भी प्रश्न पूछा जा सकता है। 2008 का प्रश्न आपके सामने है जहां पे थेमिस मिशन पे क्वेश्चन पूछा गया था, वो न्यूज में था उस समय। क्या था इसका मतलब, क्यों इसको पर्पस क्या था इसका, यही पूछा गया था। तो सही जवाब था study of colourful display of high latitude skies, जो ऑरोराज होते हैं उनको स्टडी करने के लिए इसे लॉन्च किया गया था। ठीक है, ये पूरा मिशन नासा का जो था, तो मतलब नासा के मिशन पे भी प्रश्न आ जाएगा, तो तैयार रहना है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल मरकरी पोल्यूशन के बारे में है। अभी कंसेंसस बन रहा है कि इंडोनेशिया के बाली में कई सारे देश इकट्ठा हों और साइन करें एक नॉन बाइंडिंग डिक्लेरेशन कि जो इलीगल ट्रेड होता है मरकरी का उसे रोका जाए, क्योंकि इससे मरकरी पोल्यूशन के बढ़ने का खतरा बढ़ जाता है। मरकरी एक नेचुरली अकरिंग एलिमेंट है जो आपको हर जगह मिलता है, हवा में, पानी में, मिट्टी में। ये एटमॉस्फेयर में नेचुरल प्रोसेस के जरिए भी आता है, जरूरी नहीं कि हम ये पोल्यूशन फैलाएं। ये रॉक की weathering, volcanic eruption, geothermal activity, forest fire सबसे पैदा होता है। मरकरी ह्यूमन एक्टिविटीज से भी फैलता है और वो कई बार पोल्यूशन का एक मेजर कॉज भी बन जाता है। मरकरी के कई सारे टॉक्सिक इफेक्ट होते हैं जो प्रभावित करते हैं हमारे नर्वस सिस्टम को, डाइजेस्टिव और इम्यून सिस्टम को, प्रभावित करते हैं लंग्स, किडनी, स्किन और आईज को।
देखिए, इसे WHO ने chemical of major public health concern भी डिक्लेयर किया है, मतलब टॉप टेन केमिकल्स जो इंसान को प्रभावित करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं, उनमें एक मरकरी भी है। इससे होती है Minamata disease. Minamata disease basically होती है मिथाइल मरकरी पॉइजनिंग से। इसे नाम मिनीमाटा डिसीज दिया गया because इसे सबसे पहले ऑब्जर्व किया गया जापान के मिनीमाटा बे के आसपास रहने वाले लोगों में। वहां पर जो कंटेमिनेटेड फिश थी उन्होंने उसको खाया और उन्हें हो गई बीमारी, तो इसलिए इस बीमारी का नाम रखा गया मिनीमाटा डिसीज। इस संबंध में देखिए एक बात और आ रही है, चूंकि मरकरी से मिनीमाटा डिसीज भी लिंक्ड है, तो इंडोनेशिया की सरकार ये भी प्लान बना रही है कि जो भी लोग इस नॉन बाइंडिंग एग्रीमेंट को साइन करने के लिए आ रहे हैं वो मिनीमाटा कन्वेंशन को लेकर भी खुद को कमिटमेंट शो करें कि हम इसके लिए भी और अच्छी तरीके से काम करेंगे और मरकरी के ग्लोबल इलीगल ट्रेड को रोकेंगे। जो नॉन बाइंडिंग डिक्लेरेशन होगा उसके होंगे तीन हिस्से। हम प्रैक्टिकल टूल्स डेवलप करेंगे कि कैसे इंफॉर्मेशन शेयरिंग की जाए, नोटिफिकेशन जारी करी जाए और मरकरी के इलीगल ट्रेड को रोका जाए। दूसरा कि एक्सपीरियंस और प्रैक्टिसेस को एक्सचेंज करेंगे। इलीगल ट्रेड को रोकने के लिए अगर किसी देश ने बढ़िया काम किया है तो बताए कि उसने कैसे किया। और तीसरा कि हम एग्जाम्पल शेयर करेंगे ऐसे कौन से कानून थे जिन्होंने इलीगल ट्रेड को रोका या डेटा या इंफॉर्मेशन उस संबंध में कैसे बढ़िया है। मिनीमाटा कन्वेंशन की बात करते हैं जो मिनीमाटा डिसीज को रोकने के लिए लाया गया था। ये यूनाइटेड नेशंस की एक ट्रीटी है, ग्लोबल ट्रीटी ह्यूमन हेल्थ और एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए है मरकरी के एडवर्स इफेक्ट से। जो फिफ्थ सेशन हुआ 2013 में स्विट्जरलैंड के जिनेवा में इंटर गवर्नमेंटल निगोशिएटिंग कमेटी का, उसी के दौरान मिनीमाटा कन्वेंशन साइन किया गया और ये इफेक्टिव हुआ 2017 में। इसके जरिए जो एंथ्रोपोजेनिक रिलीज है मरकरी का, जो इंसान करते हैं, हम करते हैं, जो पोल्यूशन का कॉज बनता है, हम उसको रोकेंगे और इसके लिए कुछ की ऑब्लिगेशंस फॉलो करने होते हैं। कन्वेंशन में जो मरकरी का इंटरिम स्टोरेज होता है, क्योंकि वहां से कई बार वो कॉज ऑफ पोल्यूशन बन जाता है, फर्दर अगर वो वेस्ट में कन्वर्ट हुआ तो वो कैसे डिस्पोज किया जाए कि वो पोल्यूशन कॉज ना करे। India ने इस कन्वेंशन को रेटिफाई किया है, ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट आर्टिकल दोस्तलिक एक्सरसाइज के बारे में है। इसका थर्ड एडिशन अभी हुआ। ये जो एक्सरसाइज है वो इस बार हो रही है उज्बेकिस्तान में, यांगियारिक में। इसके पहले ये जो एक्सरसाइज थी ये India में हुई थी। ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च से थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च के बीच में एक्सरसाइज हो रही है। ये तीसरा एडिशन है। इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव है कि टेरर को कैसे रोका जाए सेमी, सेमी अर्बन टेरेन में, यूनाइटेड नेशंस का जो मैंडेट है उसका इस्तेमाल करके। India की ओर से जो ग्रेनेडियर्स बटालियन है वो इसका इसमें शामिल हुई है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बटालियन है इंडियन आर्मी की जो इसका हिस्सा है राइट now. जो ट्रेनिंग शेड्यूल है उसमें फोकस किया जाएगा कि जो टैक्टिकल लेवल ड्रिल्स हैं दोनों देशों की उनको एक दूसरे को बताएं, अंडरस्टैंडिंग, कोऑपरेशन और इंटरऑपरेबिलिटी को बेटर करें। इसके पहले वाला एडिशन मार्च 21 में हुआ था रानीखेत उत्तराखंड में, तो अभी उनके यहाँ हो रहा है। दो एक्सरसाइज और है जो हम करते हैं India और सेंट्रल एशियन कंट्रीज के बीच में, जैसे कि एक्सरसाइज काजिंद है, ये India और कजाकिस्तान की आर्मी के बीच में होती है। एक्सरसाइज खंजर है जो कि India और किर्गिस्तान की जो आर्मीज हैं उनके बीच में होती है। हमारा next article all India digital nation wide pension अदालत के बारे में है। पेंशन को लेकर विवाद आ जाता है, जाए कहां समस्या होती है। इसके लिए एक डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाया है किसने? टेलीकम्युनिकेशन मिनिस्ट्री ने।
सेक्रेटरी टेलीकम्युनिकेशन और चेयरमैन जो डिजिटल कम्युनिकेशन कमीशन के हैं, उन्होंने all India digital nation wide pension अदालत को इनॉग्रेट किया। इसे कौन ऑर्गेनाइज कर रहा है? ऑर्गेनाइज कर रहा है controller general of communication accounts, CGCA। किसके अंडर में काम करते हैं? डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के तहत काम करते हैं। ये पर्पस क्या है? ये एक फोरम होगा, अगर किसी को अपनी पेंशन को लेकर कोई ग्रीवांस है जो टेलीकम्युनिकेशन मिनिस्ट्री से बिलोंग करते हैं या उनके डोमेन में आते हैं, तो वो सभी यहाँ पर जाकर अपनी शिकायतें कर सकते हैं। यहाँ पर उन्हें एक ही जगह पे सभी स्टेक होल्डर्स मिल जाएंगे जो प्रॉब्लम रिजॉल्व कर देंगे। कुछ और भी इनिशिएटिव्स हैं इस संबंध में। एक है संपन्न इनिशिएटिव। 2018 में इसे controller general of communication accounts ने ही लॉन्च किया था, वही डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन वाले जिन्होंने अभी वाला लॉन्च किया है। ये पर्पस ये था कि जो ऑनलाइन पेंशन प्रोसेसिंग है वो बढ़िया और स्पीड में हो जाए और पेंशनर्स को बैंक अकाउंट में आसानी से पैसा मिल जाए, उसी के लिए ये संपन्न इनिशिएटिव आया था। इसके अलावा एक है जीवन प्रमाण। एक बहुत बड़ी समस्या होती है उनके लिए जो पेंशन ले रहे हैं कि उन्हें ये बताना होता है कि भाई हम जिंदा हैं, और कई बार तो डिक्लेयर कर दिया जाता है कि आप मर चुके हैं और उसके बाद उनको पेंशन नहीं देते जबकि व्यक्ति जिंदा होता है। कई बार बड़ा मुश्किल हो जाता है खुद को जिंदा साबित करना। जिसने पंकज त्रिपाठी जी की कागज मूवी देखी है वो जरूर से समझ गए होंगे कि खुद को जिंदा साबित करना कितना जद्दोजहद वाला काम है, लेकिन इसमें जीवन प्रमाणों की मदद करता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एबेल प्राइज 2022 के बारे में है। क्या आपने इस प्राइस के बारे में पहले सुना नहीं है? ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ऐसे डिस्कस कर रहे हैं? नहीं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्राइज है और इस बार इसे दिया गया है प्रोफेसर डेनिस पैरनल सुलिवन को। देखिए, जो नोबेल प्राइज है वो कई सारे फील्ड्स में दिया जाता है, लेकिन मैथमेटिक्स में नहीं दिया जाता, and that is the problem. Mathematics इतना इंपॉर्टेंट फील्ड है लेकिन वहां पे नोबेल प्राइज नहीं है। तो नोबेल प्राइज की जगह पे वहां दिया जाता है एबेल प्राइज, और इसे नोबेल प्राइज के ही लगभग इक्विवेलेंट माना जाता है। तो इस बार जो ये डेनिस पैनल सुलिवन जी को दिया गया है ये प्राइज, वो उनका जो कंट्रीब्यूशन है टोपोलॉजी को लेकर, जो कि एक सेगमेंट है मैथमेटिक्स का, और दूसरा एल्जेब्रिक, ज्योमेट्रिक या डायनेमिकल एस्पेक्ट में जो उन्होंने अपना वर्क किया है उसको लेकर उन्हें ये एबेल प्राइज मिला है। इसे नॉर्वेजियन गवर्नमेंट ने 2002 में स्टैब्लिश किया था और इसे मैनेज किया जाता है Norwegian academy of science and letters के द्वारा। हर साल किसी भी आउटस्टैंडिंग मैथमेटिशियन को यह अवार्ड मिलता है। अब देखिए, पहला एबेल प्राइज 2003 में दिया गया था French mathematician Jean Pierre Serre को। एकमात्र इंडियन ओरिजिन के व्यक्ति जिन्हें यह प्राइज आज तक मिला है वो है श्रीनिवास एस आर वर्धन। ये कॉरेंट इंस्टीट्यूट जो न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी का है वहां पर सर्व करते हैं और 2007 में उन्हें यह प्राइज मिला था। एकमात्र वुमेन मैथमेटिशियन जिन्हें यह प्राइज आज तक मिला है वो है कैरन कैस्कुला ओल्हेनबैक। ओहलेनबैक है एग्जैक्टली ये ओहलेनबैक, ठीक है, ये यूएसए के यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास से है। तो ये कुछ बेसिक फैक्ट्स हैं एबेल प्राइज के बारे में। हमारा next article world water day के बारे में है। हर साल 22 मार्च को इसे ऑब्जर्व किया जाता है, जिसके जरिए हम पानी की इंपॉर्टेंस को पोर्ट्रे करते हैं। 22 मार्च को हर साल यूएन वाटर इसे कोऑर्डिनेट करता है, सभी जो गवर्नमेंट एंड पार्टनर्स हैं उनके साथ कोलैबोरेट करके। वर्ल्ड वाटर डेवलपमेंट रिपोर्ट हर साल यूनाइटेड नेशंस जारी करता है वाटर डे के मौके पर या आसपास के टाइम में। इस बार की थीम रही ground water making the invisible visible. Ground water दिखता नहीं है लेकिन उसमें प्रॉब्लम है तो उसे विजिबल बनाना है। वाटर को ह्यूमन राइट डिक्लेयर कर दिया गया था 2010 में यूनाइटेड नेशंस के द्वारा, ये मानते हुए कि सेफ और क्लीन ड्रिंकिंग वाटर तो सबका अधिकार है, सभी को मिलना चाहिए। ये ह्यूमन राइट है जिसके जरिए कोई व्यक्ति अपना फुल एंजॉयमेंट करता है लाइफ का और जो इसेंशियल पार्ट है उसका।
मैक्सिमम पार्ट जो फ्रेश वाटर का है वो आपको मिलता है आइस कैप्स में और ग्लेशियर्स में, और दूसरे नंबर पे जो रैंक आती है वो होती है ग्राउंड वाटर की। तो ग्राउंड वाटर में हमें अच्छा खासा पानी मिल जाता है, लेकिन उसको लेकर हमारी अवेयरनेस कम रहती है। India के पास दुनिया का केवल चार परसेंट फ्रेश वाटर है, जबकि India के पास दुनिया की सेवनटीन परसेंट पॉपुलेशन है। तो वैसे ही हम वाटर क्राइसिस फेस करते रहते हैं। कुछ और इंपॉर्टेंट दिन, बाईस अप्रैल अर्थ डे और बाईस मई वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे। अगर कुछ ऐसा आए तो जानते रहिएगा। दो हज़ार तेरह में देखिए प्रश्न आया था, on the planet earth most of the fresh water exist in ice caps and glaciers, out of remaining fresh water largest proportion, मतलब इसके बाद किसमें है, तो वही ग्राउंड वाटर में है। तो सी सही आंसर है इसका। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल फॉरेनर्स ट्रिब्यूनल के बारे में है। आसाम के चाचर डिस्ट्रिक्ट के फॉरेनर्स ट्रिब्यूनल ने अभी एक मरे हुए व्यक्ति को नोटिस जारी कर दिया कि तीस मार्च के पहले कोर्ट के सामने या ट्रिब्यूनल के सामने प्रस्तुत हो जाओ, नहीं तो आपको हम इलीगल इमिग्रेंट डिक्लेयर कर देंगे। अब देखिए ये तो गड़बड़ी है ना, व्यक्ति तो दो हज़ार सोलह में ही मर चुका है। अब या तो ये इस वजह से, ये, या तो ये गलती से हो गया होगा, या अभी हाल ही में होली बीती है इस वजह से भी ऐसा हो सकता है। समझ में आया? नहीं आया तो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। जो फॉरेनर्स ट्रिब्यूनल है ये क्वासी जुडिशियल बॉडी है, जिसे फॉरेनर्स ट्रिब्यूनल ऑर्डर नाइनटीन सिक्सटी फोर के तहत बनाया गया और फॉरेनर्स एक्ट नाइनटीन फोर्टी सिक्स के तहत। यहां पे कौन लोग होते हैं? कोई भी एडवोकेट जिनकी उम्र कम से कम पैंतीस साल हो और सात साल का एक्सपीरियंस हो, रिटायर्ड जुडिशियल ऑफिसर या फिर आसाम जुडिशियल सर्विस का कोई व्यक्ति, रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर जिसकी रैंक सेक्रेटरी या एडिशनल सेक्रेटरी के ऊपर की होनी चाहिए और उसे एक्सपीरियंस हो क्वासी जुडिशियल वर्क का। ये सभी लोग इस ट्रिब्यूनल का हिस्सा हो सकते हैं। इन ट्रिब्यूनल्स को सेटअप करने का राइट किसके पास है? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास। पहले केवल सेंट्रल गवर्नमेंट ऐसा कर सकती थी, लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने अमेंड कर दिया फॉरेनर्स ट्रिब्यूनल ऑर्डर नाइनटीन सिक्सटी फोर और एम्पावर कर दिया जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं कि वो ये ट्रिब्यूनल्स बना सकते हैं। पहले ये केवल सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकती है, एज I told you. कौन अप्रोच कर सकता है? कोई भी इंडिविजुअल इस ट्रिब्यूनल को अप्रोच कर सकता है। पहले ऐसा था कि केवल स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन जिसको डाउट हो कि कोई व्यक्ति जो है वो इलीगल इमिग्रेंट है, केवल वही अप्रोच करके केस दर्ज कर सकते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं है, किसी को भी ऐसा लगता है कि ये पर्सन इलीगल इमिग्रेंट है तो वो फॉरेनर्स ट्रिब्यूनल में जाके केस दर्ज कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल आर्टिकल तीन सौ पचपन के बारे में है। वेस्ट बंगाल के कांग्रेस प्रेसिडेंट लगातार ये कह रहे हैं कि आर्टिकल तीन सौ पचपन का इस्तेमाल किया जाना चाहिए वेस्ट बंगाल में, जहां पर बीरभूम डिस्ट्रिक्ट में वायलेंस देखा गया। एक टीएमसी के लीडर की मौत के बाद पांच घरों को आग लगा दी गई, जिसमें दो बच्चों समेत आठ लोगों की जान गई। वायलेंस बढ़ता गया, जिसके बाद अब ये मांग चल रही है कि आर्टिकल थ्री फिफ्टी फाइव अप्लाई किया जाए। क्या है आर्टिकल three fifty five? Article three fifty five ensure करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट को एम्पावर करता है कि वो स्टेट को एक्सटर्नल एग्रेशन या इंटरनल डिस्टर्बेंस से बचाएंगे और ये देखेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग वहां काम हो रहा है कि नहीं। इन दैट केस सेंटर के पास वहां के लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने की अथॉरिटी आ जाती है। कम्युनल वायलेंस अगर हुआ, पब्लिक ऑर्डर डिसरप्ट हुआ, तो सेंटर का रोल आ सकता है आर्टिकल थ्री फिफ्टी फाइव के तहत। ऑल्दो पब्लिक ऑर्डर और पुलिस स्टेट सब्जेक्ट हैं, ऐसा माना जाता है कि स्टेट ज्यादा अच्छी कंडीशन में होता है पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करने को लेकर, लेकिन अगर कोई ऐसा सर्कमस्टेंस आ गया जहां पर स्टेट चीजों को मैनेज नहीं कर पा रहा है तो आर्टिकल थ्री फिफ्टी फाइव एम्पावर कर देता है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि वो वहां पे लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करे, जिसके लिए वो मिलिट्री को भी डिप्लॉय कर सकते हैं।
आर्टिकल 355 प्रीटेक्स्ट होता है आर्टिकल 356 के इंपोजिशन का, जिसे प्रेसिडेंट रूल भी कहा जाता है। आर्टिकल 355 को जब पूरी तरीके से एक्सप्लॉइट कर लिया जाता है और तब भी बात नहीं बनती, तब आर्टिकल 356 के तहत स्टेट इमरजेंसी या प्रेसिडेंट रूल इंपोज कर दिया जाता है। मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस का जो एक इनिशिएटिव है या जो स्कीम है उसकी बात करेंगे। स्कीम का नाम है अक्रॉस स्कीम। फुल फॉर्म है atmosphere and climate research modelling observing system and services. नाम से थोड़ा सा ध्यान दीजिए, एटमॉस्फेयर और क्लाइमेट में रिसर्च को लेकर यह पूरा इनिशिएटिव है। Ministry of earth sciences nodal ministry है इसके लिए। सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है, राज्यों को अपना हिस्सा देना होगा। इस स्कीम के तहत कोशिश की जाती है कि वेदर, क्लाइमेट और ओशन फोरकास्ट बढ़िया किया जाए। जो साइक्लोन्स आ रहे हैं या फिर कोई भी अनप्लीजेंट एटमॉस्फेरिक सिचुएशन क्रिएट हो रही है तो उसको लेकर जानकारी से पहले हो जाए, पहले से हो जाए जाएगी तो हैजार्डस सिचुएशन को रोका जा सकेगा। इसका इस्तेमाल कई सारे फील्ड्स में हो सकता है, पब्लिक वेदर सर्विसेज में, agrometeorological services, aviation service, environmental monitoring services, climate service, tourism, pilgrimage, power generation, हर जगह अगर कोई क्लाइमेटिक प्रॉब्लम आती है तो प्रभाव पड़ता है, तो हमें उसे सही करना है। ऑब्जेक्टिव यह है कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ावा दिया जाए ताकि हम हैजार्डस इवेंट की फोरकास्टिंग समय से कर सकें और इसके लिए खुद को और बढ़िया से तैयार कर सकें। इसके तहत है नौ सब स्कीम जो अलग अलग एरियाज को कवर करते हैं और उन्हें कई सारे इंस्टीट्यूट हैंडल करते हैं, जैसे कि IMD, Indian meteorological department, Indian Institute of Tropical Meteorology और National Centre for Medium Range Weather Forecast forecasting जो कि पुणे में लोकेटेड है। ये मल्टी ईयर अम्ब्रेला स्कीम है। पहले तो ये 2017 से 2020 के लिए था, लेकिन बाद में इसे बढ़ाकर 2021 से 2026 के लिए कर दिया गया। तो ये सारी बातें अक्रॉस स्कीम के बारे में रिविजन करेंगे। आर्टेमिस मिशन सन की कोरोना को स्टडी करेगा, इसरो का मिशन है, गलत। ये नासा का मिशन है। मिनामाटा कन्वेंशन यूएन की ट्रीटी नहीं है, गलत है। दुस्लिक एक्सरसाइज इंडिया उज्बेकिस्तान, ये तो सही है। फॉरेनर्स ट्रिब्यूनल ये केवल सेंटर के पास अथॉरिटी है इन्हें कंस्टिट्यूट करने की, गलत। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ये कर सकते हैं। मिनामाटा डिसीज ये मिथाइल मरकरी पॉइजनिंग से कॉज होता है, ये सही है। ये सेशन यहां पे समाप्त होगा। उम्मीद करते हैं ये आपके लिए फायदेमंद रहा। बाकी आप अपने क्वेश्चंस मेरे लिए जरूर से ड्रॉप करिएगा कमेंट बॉक्स में। I will try to reply those questions जिनसे आपकी तैयारी में थोड़ी बहुत मदद मिल सके। So that's all for now, thank you very much.